देखिए अब सभी पार्टियां मिलके हैं हमने एक स्टैंड लिया है कि यह जो एलाइसी के पैसे उनका जो बर्वादी हुई है और यसली आई बैंक से भी लोन लेकर जाद रातियल बैंक की इसने इनवाल है शाहिए ऐसे बहुत से संसाये हैं आर्थिक संसाय वो सभी ने पैसा इस आदानी एंटरफाइस में लगाया है तो हम किसी को व्यक्तिगत या किसी इंडिविजुल को टार्गेट निकल रहे हमारा टार्गेट यह है कि सामान्य जनता का पैसा जो उसमें भसा हुआ है और आज दिवाला सामान जनता वहां पर अपनी पॉलिशी ओल्डर्स के पैसे उसमें है इस भी आए में कौमन मैं के पैसे डिपॉजिट रखे तो इन पैसेओं के लिए एक गोटाले के बारे में हम चाहते हैं कि एक अनुपायरी हो या तो जॉइंट पार्लमेंटरी कमिटी से हो या सुप्रीम को के जीफ जस्टिस के नेत्रत में डे टूड़े बैसेस पर उसकी एंक्वाइरी होके जो भी इसमें गल्तियां किये हैं जो भी हो सकता है कल के दिन से भी उन्होंने क्यों नहीं लेका या आर्पिया इने इसके उपर क्यों नहीं सोचा यह सारी चीजे उस वक्त अब जो भी चीजे बाहर निकलेगी तब उसके तहर जिस पर एक्षन लेना है क्या करना है वार बार उनकी बाती पहते हैं मोदी जी क्या बोलें वह बोलें देखिए यह बात इतनी है सादन हम उन्हों चलाना है हम चलाएंगे लेकिन जो न्याएं मिलना है न्याएं के सादी पार्टियाओं का यही राय है फिर खल हम दसवजे मिल रहे हैं मिल के बिद डिसाइड करके इस मुद्दे को उठाएंगे